Hello everyone, good morning to all, welcome back to my channel. I am Pooja और आज हम डिस्कस करेंगे 9th of April के current affairs. तो काफ़ी कुछ डिस्कशन करने के लिए सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन हम देखेंगे, उसके बाद हमें साइंस टेक की न्यूज़ भी देखनी है, नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पे भी डिस्कशन करना और वीडियो के एंड में काफ़ी सारे क्वेश्चन और एक क्वेश्चन ऑफ the day है जिसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। लेकिन current affairs स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों को हैप्पी गुड़ी पड़वा। आने वाला साल आप लोगों के जीवन में बहुत सारी खुशियां लेकर आए। ओके, सो स्टार्ट कर लें आज का वीडियो। सबसे पहले पर्सन जो न्यूज़ में है उनके बारे में बात करने से पहले इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट सेक्शन में दीजिए। क्वेश्चन ये है, Who among the following architect has won the Pritzker Architecture Prize? तो Pritzker Architect Award किसने जीता है? चार लोगों के नाम है, आपको सही आंसर बताना है। इस क्वेश्चन को यहाँ पे शामिल करने का मकसद केवल इतना सा ही है कि मंथली कंपाइलेशन स्टार्ट हो चुका है और मंथली कंपाइलेशन के दो वीडियो मैंने अपलोड कर दिए हैं। पहले वीडियो में मार्च मंथ के सारे appointments, award, obituaries and books को कवर किया गया है एंड सेकेंड वीडियो में सारी की सारी national scheme, government scheme, national news और जीआई टैक्स को कवर किया गया है जो कि मार्च मंथ से हैं। तो अगर आपने ये वीडियो नहीं देखे तो आप बिल्कुल देख सकते हो और आने वाले एग्जाम में डेफिनेटली ये current affairs आपको मदद करने वाले हैं। ओके, सो स्टार्ट करेंगे पहले पर्सन। आप लोग ने एसपीजी के बारे में सुना होगा, एसपीजी कमांडो के बारे में। बेसिकली जो भी प्राइम मिनिस्टर होते हैं और उनकी फैमिली, उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करने का काम एसपीजी करते हैं, मतलब स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप। इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? तो एट्थ ऑफ अप्रैल 1985 में इसका फॉर्मेशन हुआ था, ठीक है। और रिसेंटली ये है लव कुमार, जिन्हें आईजी बनाया गया है स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप में for the period of two years, दो सालों के लिए। तो recently Lav Kumar has been appointed as the inspector general in the special protection group for the period of two year. और ये ये बात किसने नोटिफाई की है? तो notification issued by department of personnel and training. Done. चलिए नेक्स्ट पर्सन के बारे में बात करते हैं। आप लोग ने विप्रो के बारे में सुना होगा, बहुत बड़ी IT firm है जिसके ओनर अजीम प्रेम जी हैं और जो कि कई सारे फिलैंथ्रोपी वर्क के लिए जाने जाते हैं, कई सारे परोपकारी काम करते हैं, उनके एनजीओ भी रन होते हैं। इसकी स्थापना आप देखेंगे 1945 में हुई थी, बेंगलुरु में हेडक्वार्टर है। और प्रेजेंट में जो चेयरमैन है विप्रो के, उनका नाम है रिषद प्रेम जी, ठीक है। अब विप्रो के जो सीईओ और एमडी थे उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया। हालांकि उनका टेन्योर ना 2025 में खत्म होना था, लेकिन टेन्योर फिनिश होने से पहले ही उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया। मैं बात कर रही हूँ थियरी डेलापोर्टे के बारे में, जिन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया है और इनकी जगह पे विप्रो के new MD and CEO appoint हुए हैं श्रीनिवास पालिया। ये है श्रीनिवास जी, जो कि विप्रो के नए एमडी एंड सीईओ अपॉइंट किए गए हैं। ओके, अब अगली जो पर्सन है, मुझे लगता है ये नाम एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि ये दो बार ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट रही हैं। इन्होंने 2008 और 2012 के ओलंपिक्स गेम में गोल्ड मेडल जीता और इनका एसोसिएशन शॉर्ट पुट से रहा है और न्यूजीलैंड से बिलोंग करती हैं। अभी न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इन्हें एम्बेसडर बनाया गया है फॉर TCS world 10 के बेंगलुरु 2024। तो TCS जो मैराथन कंडक्ट कराता है, जो कि आपको 28 अप्रैल में देखने को मिलेगी बेंगलुरु में, उसकी ग्लोबल एम्बेसडर अपॉइंट की गई है। नाम है वेलेरी एडम्स, ठीक है, इसलिए आपको नाम याद रखना है। न्यूजीलैंड से है और शॉर्ट पुटर है, ठीक है। गोला फेंक से इनका बेसिकली संबंध आपको देखने को मिल जाएगा। डन। अगले पर्सन के बारे में बात करते हैं जिनका नाम है Peter Pellegrini, becomes Slovakia six president. तो स्लोवाकिया कहाँ है? तो इसके लिए आपको यूरोप कॉन्टिनेंट जाना पड़ेगा। आप देखेंगे ये जो दिख रहा है पोलैंड से बॉर्डर शेयर करता हुआ, ये है स्लोवाकिया। यहाँ के छठवें नंबर के प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं जिनका नाम है पीटर पेलेग्रिनी, ठीक है, डन। अब स्लोवाकिया के बारे में बात करेंगे तो यूरोप कॉन्टिनेंट का पार्ट है और इसकी करेंसी भी यूरो है। इसके अलावा ये यूरोपियन यूनियन का भी मेंबर है सिंस 2004 और फिर इसने सेंजांग एरिया को भी ज्वाइन किया था, सेंजांग वीजा को भी ज्वाइन किया था 2007 में। ओके, अगले पर्सन है, इनके बारे में बड़ी ही अभी कंफ्यूजन ही चल रही है मार्केट में, फिर भी हम देख लेते हैं क्या है। हार्डेस्ट गीजर, बेसिकली इनका एक निकनेम है, एक्चुअल नाम इनका क्या है, रुश कुक इनका एक्चुअल नाम है, ठीक है। Becomes the first person to run across Africa, ऐसा इनका क्लेम है कि ये पहले पर्सन बन गए हैं जिन्होंने अफ्रीका, पूरे अफ्रीका को क्रॉस किया है, पैदल चल के, दौड़ के, भाग के, इस तरीके से इन्होंने 352 डेज में लगभग 10,000 माइल डिस्टेंस को कवर किया है, रन करते हुए, दौड़ते हुए, ठीक है। तो ऐसा इनका क्लेम है। तो British national Russ Cook, also known as the hardest geezer, has successfully completed a challenge that took him more than 352 days to finish. और इन्होंने 10,000 माइल का डिस्टेंस यहाँ पर कवर कर लिया है और 16 कंट्री से पास हुए हैं और अक्रॉस the Africa इन्होंने ये डिस्टेंस कवर किया है, ठीक है। ऐसा इनका क्लेम है कि ये पहले पर्सन है और इन्होंने एक क्लेम किसको किया है, वर्ल्ड रनर एसोसिएशन को किया है। बट वर्ल्ड रनर एसोसिएशन कहते हैं कि आप पहले नहीं हो। 2008 में, 2008 में डेनमार्क के एक पर्सन थे मिस्टर जेस्पर कैन, उन्होंने यहाँ पर इस डिस्टेंस को कवर किया था। फर्स्ट पर्सन हम उनको मानते हैं जिन्होंने फुल लेंथ ऑफ अफ्रीका को कवर किया था। अब देखते हैं क्या होता है, इनका ये क्लेम है और ये कुछ और बातें कर रहे हैं, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट पर्सन के बारे में बात करते हैं। फॉर्मर जज Najmi Waziri to head committee for Delhi forest protection. ठीक है, अब यहाँ पे दिल्ली फॉरेस्ट प्रोटेक्शन के लिए एक कमेटी का फॉर्मेशन किया गया है दिल्ली हाई कोर्ट में। दिल्ली हाई कोर्ट के फॉर्मर जज हैं जिनका नाम है जस्टिस नाजिमी वजीरी और इस कमेटी के ये चेयरमैन होंगे। इंटरनल डिपार्टमेंटल कमेटी का फॉर्मेशन किया गया था जिससे पता लगाया जा सके कि किस तरीके से हम एनसीआर एरिया में प्रोटेक्शन कर सकते हैं फॉरेस्ट का, क्योंकि एनसीआर जो एरिया है वहाँ पर उसके टोटल एरिया का, ज्योग्राफिकल एरिया का जो परसेंटेज है जहाँ पे फॉरेस्ट कवर है वो बहुत ज़्यादा कम है, लगभग 5.73 परसेंटेज ही है। तो यहाँ पर लगातार इन्होंने कई सारे वर्डिक्ट दिए हैं, कई सारे फैसले किए हैं और बहुत सारे इन्होंने प्लांटेशंस भी किए हैं, इसलिए इन्हें ग्रीन जज भी कहा जाता है। ठीक है, तो जस्टिस वजीरी जो कि दिल्ली हाई कोर्ट के बहुत ही फेमस जज हुआ करते थे, इन्हें ग्रीन जज के नाम से जाना जाता है क्योंकि इन्होंने कई सारे ऑर्डर यहाँ पे पास किए थे जब दिल्ली हाई कोर्ट के जज थे, जिसके कारण दिल्ली या एनसीआर का जो एरिया है उसमें फॉरेस्ट कवर इंक्रीज हुआ है। डन। अब यहाँ पे जब फॉरेस्ट कवर की बात हो ही रही है तो आइए हम बात करते हैं स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट के बारे में। अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट हमारे देश में टोटल जो फॉरेस्ट कवर है वो seven lakh thirteen thousand seven hundred eighty nine square kilometre का है, जो कि इंडिया के टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का 21.71% है। सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर कहाँ पर मिलेगा? तो सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट, लेपर्ड स्टेट और अब चीता स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं परसेंटेज वाइज तो परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर आपको देखने को मिलेगा मिजोरम में, which is 84.53%। Then Arunachal Pradesh, Meghalaya, Manipur और नागालैंड आपको देखने को मिल जाएंगे। डन। नेक्स्ट है एक बुक, उसका नाम है the idea of democracy. The idea of democracy इस बुक को रिसेंटली लॉन्च किया गया है और इस बुक के राइटर कौन है तो आप देखेंगे सैम पित्रोडा। सैम पित्रोडा इस बुक के ऑथर है, राइटर हैं। अब ये कौन है बेसिकली, आइए इनके बारे में बात करते हैं। जब राजीव गांधी जी हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे तो राजीव गांधी जी के समय उनके एडवाइजर हुआ करते थे। इन्होंने हमारे देश में कई सारे टेक्नोलॉजी प्रोग्राम, टेलीकम्युनिकेशन, इसके अलावा वाटर मैनेजमेंट, लिटरेसी, कई सारे प्रोग्राम को इन्होंने रन किया है। He is, uh, he was also served as the founder and the first chairman of India's telecom, uh, telecom communication. तो इंडिया के टेलीकॉम कम्युनिकेशन के फाउंडर और पहले चेयरमैन भी रहे हैं and the chairman of the National Knowledge Commission. इनकी ही ये बुक लॉन्च हुई है, the idea of democracy. Done.
अब जीआई टैग पे वापस से आ जाते हैं। जीआई टैग के बाद की जो स्लाइड है ना, उसको कहीं नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट ले लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। वीवीआईपी स्लाइड, इसके बाद की जो स्लाइड है। ओके, चलिए हम बात कर रहे हैं सितार और तानपुरा के बारे में। Sitar and tanpura made in Maharashtra, Miraj town get GI tag. तो यहाँ पर देखिएगा जो आपका सिंगो, अ, सांगली डिस्ट्रिक्ट है, सांगली डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में है और उसका एक टाउन है जिसका नाम है मिराज, और वहाँ पे लगभग 450 से ज़्यादा ऐसे आर्टिस्ट हैं, क्राफ्टमैन हैं जो इस तरीके के म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स को डिज़ाइन करते हैं, और इसलिए यहाँ पे सितार और तानपुरा को जीआई सर्टिफिकेशन रिसेंटली दिया गया है। क्लियर है इतनी चीज़ें। अब मिराज जो टाउन है वो बेसिकली, अ, इंस्ट्रूमेंट मेकिंग के लिए ही जाना जाता है। कई सारे उस्ताद इनके इंस्ट्रूमेंट को इस्तेमाल करते हैं। अब जब सितार की बात हुई है तो कुछ आपको यहाँ पे नाम पता होना चाहिए। ये सारे वो लोग हैं जो सितार वादक हैं, जैसे कि रविशंकर जी, इनको तो कौन नहीं जानता। फिर विलायत खान, आप देख सकते हैं पिक्चर में, पंडित निखिल बनर्जी, ठीक है, अंजना चट्टोपा, अ, सॉरी, अंजन चट्टोपाध्याय, अन्नपूर्णा देवी बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, ऑलरेडी SSc पूछ चुका है अन्नपूर्णा देवी के बारे में। फिर खान फैमिली, तो खान फैमिली के काफ़ी सारे मेंबर्स हैं जो सितार बजाते हैं, सितार वादक हैं, जैसे कि छोटे रहीमत खान, इनायत खान, हिदायत खान, इमदाद खान, इरशाद खान और उस्ताद शाहिद परवेज खान। ये सभी खान फैमिली से हैं जो कि सितार वादक हैं। ठीक है, तो ये कुछ लोग हैं जिनके नाम आपको याद होने चाहिए अपकमिंग एग्जाम के हिसाब से। ठीक है, जिसमें से रविशंकर और विलायत खान जी का नाम और अन्नपूर्णा देवी का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है INS Sharda awarded on the spot unit citation for anti piracy operation. यहाँ पर आप देखेंगे एडमिरल आर हरिकुमार जो कि चीफ ऑफ नेवल स्टाफ है, उन्होंने on the spot unit citation या प्रशस्ति पत्र कह सकते हो एक तरीके से आईएनएस शारदा को दिया है। क्यों दिया है? क्योंकि इन्होंने अच्छे तरीके से एंटी पायरेसी ऑपरेशन किया। हुआ क्या था सोमालिया में, सोमालिया में एक वेसल को होस्टेज बना लिया था पायरेट्स ने, और उस वेसल्स में 19 क्रू मेंबर्स थे और उन सबको प्रॉपरली सेफ रिलीज कराने का काम हमने किया था, आईएनएस शारदा की टीम ने किया था, इसलिए इन्हें यह अवार्ड दिया जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है सागर कवच 2024। सागर कवच एक कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज है, ठीक है, जो कि लक्षद्वीप आइलैंड में रिसेंटली कंक्लूड हुई है और 2 दिन की ये एक्सरसाइज आपको लक्षद्वीप में देखने को मिलेगी। इसमें हमारी कई सारी security agency, Indian navy, Indian coastal guard, security agency, marine police और फिशरी कस्टम डिपार्टमेंट यहाँ पे शामिल हुआ था। ठीक है, और इसका मकसद केवल इतना ही है कि हमारी कोस्टल सिक्योरिटी को इन्हांस करना, मजबूती प्रदान करना।
नेक्स्ट है first trilateral service planning conference, परिवर्तन चिंतन। तो परिवर्तन चिंतन क्या है? तो तीनों सेवाएं, तीनों सेवाओं का क्या मतलब है आपका? Indian army, Indian air force और इंडियन नेवी, तीनों सर्विसेज की यहाँ पर एक कॉन्फ्रेंस हुई है जिसका नाम है परिवर्तन चिंतन। नई दिल्ली में हुई है, 8 अप्रैल को हुई है और ये पहली tri service arm force planning conference थी। इस कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज किसने किया था? तो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ defence ने इसे ऑर्गेनाइज किया था। जबकि इस पूरी कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन कौन थे, चेयर कौन कर रहे थे? तो हमारे सीडीएस मतलब chief of defence staff general Anil Chauhan इसको लीड कर रहे थे या चेयर कर रहे थे। इसमें तीनों सेनाओं के रिप्रेजेंटेटिव मतलब chief of Indian army general Manoj Pande, air marshal Vivek Ram Chaudhari और इंडियन एयरफोर्स के आपके हो गए वी आर चौधरी और admiral R Hari Kumar Indian navy के, इन तीनों सेवाओं के जो प्रमुख थे वो इसमें पार्टिसिपेट किए थे। ठीक है, बेसिकली ये क्यों हुई थी ये तो मैंने डिस्कस किया ही नहीं। ये डिस्कशन इसलिए हुआ था जिससे तीनों सेनाएं एक ही जगह पे आके मतलब ट्राई सर्विस आपस में कोऑर्डिनेट कर सके, आने वाले समय में हम किस तरीके से साथ में मिलके अपने ऑपरेशंस को रन कर सकते हैं। ठीक है, next, joint naval exercise of 4 countries begin in South China Sea. आप यहाँ पर ये साउथ चाइना सी देख सकते हैं जो काफी ज्यादा डिस्प्यूटेड है, काफी ज्यादा विवादित है। विवाद का इसका जो रीजन है वो यहाँ पर पाए जाने वाला पार्सल आइलैंड और स्पार्टली आइलैंड है। ठीक है, ये दोनों जो आइलैंड है इन दोनों में आपको काफी सारे मिनरल्स देखने को मिलेंगे, रिसोर्सेज देखने को मिलेंगे और क्रूड ऑयल और गैसेस भी आपको देखने को मिलेंगी। तो जहां पर ये चीजें होंगी तो सभी कंट्री चाहेंगी ना ये आइलैंड हमारा पार्ट हो जाए। तो यहाँ पर चाइना कहता है कि 80% जो साउथ चाइना सी का हिस्सा है वो हमारा है, बाकी सारी कंट्रीज भी ऑब्जेक्शन उठाती रहती हैं। तो इसलिए यहाँ पर आप देखेंगे यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया और फिलीपींस। ठीक है, ये फिलीपींस आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इन चारों के बीच में साउथ चाइना सी में एक पहली ज्वाइंट नेवल एक्सरसाइज हुई थी। बेसिकली यहाँ पे जो चाइना का एग्रेशन है, एक्शन है साउथ चाइना सी में, उसको काउंटर करने के लिए, और इन लोगों ने anti submarine warfare training exercise को किया। इसे होस्ट किसने किया था? तो फिलीपींस ने किया था। डन, ओके, नेक्स्ट बात करते हैं सियारा लियोन। ये आपको अफ्रीका कॉन्टिनेंट में देखने को मिलेगा। डिक्लेयर अ नेशनल इमरजेंसी। अब यहाँ के जो यूथ है या यहाँ के जो लोग हैं वो लगातार बहुत ही गलत तरीके से ड्रग यूज कर रहे हैं, मतलब एब्यूज ऑफ ड्रग्स, जिसके कारण कई सारी मौतें भी हो गई हैं। और इन, ये जिस तरीके का ड्रग इस्तेमाल कर रहे हैं उसके लिए ह्यूमन बोन्स का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। तो ग्रेव यार्ड्स को काफ़ी प्रोटेक्शन दे के रखा है क्योंकि कब्रों को खोद के इंसान की हड्डियों का इस्तेमाल यहाँ पर ड्रग्स को बनाने में किया जा रहा है। तो काफ़ी सारी जब मौतें बढ़ गई ड्रग्स का इस्तेमाल करने के कारण, इसलिए यहाँ पर इमरजेंसी डिक्लेयर की गई है। ठीक है, तो Sierra Leone's president recently declare a national emergency.
on substance abuse to crack down on the rising use of synthetic drug known as kush. Kush नाम के ड्रग का इस्तेमाल किया जा रहा है जिसमें कई सारे हाईली एडिक्टिव मिक्सचर्स हैं, जैसे कि आपका गांजा बोल सकते हैं या फिर मैरिजुआना इस पे मिक्स है, और भी कई सारी चीज़ें इसमें मिक्स की गई हैं। वेस्ट अफ्रीका में आपको ये देखने को मिल जाएगा और 1961 में ये इंडिपेंडेंट हुआ था यूके से। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये, जिसकी कैपिटल क्या है, फ्री टाउन इसकी कैपिटल है। फ्री टाउन आपको कैपिटल देखने को मिलेगी और अटलांटिक ओशन के साथ बॉर्डर शेयर करता है। देख पा रहे हैं आप यहाँ पे, Sierra Leone declares national emergency, people using drugs made of human bones dug up from the graves. तो देखिए कितना बड़ा कंसर्न है ये, यार मुर्दों को भी नहीं सोने दे रहा है, ऐसा कैसे चलेगा। चलो ठीक है, अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाएगा कि चांगपा ट्राइब कहाँ से संबंधित है या कहाँ पर पाई जाती है, ठीक है, या चांगपा ट्राइब के जो घर है उनको किस नाम से जाना जाता है। ये दो क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए जो इस पर्टिकुलर स्लाइड से फ्रेम किए जा सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे लद्दाख की कहानी तो आप सभी को पता है कि वहाँ पे प्रोटेस्ट भी चल रहा था, फिर मार्चिंग की बात की जा रही थी सोनम वांगचू के द्वारा, because वो लोग चाहते हैं कि लद्दाख को स्टेटहुड दिया जाए और शेड्यूल सिक्स में शामिल किया जाए और उनकी डिमांड सही भी है, ठीक है। तो क्लाइमेट एक्टिविस्ट सोनम वांगचू और लेह अपेक्स बॉडी ने डिसाइड किया है call of the Pashmina border march. Pashmina border march करेंगे, highlight the plight of, plight of मतलब होता है दुर्व्यवहार या दुर्दशा, plight of the Changpa nomadic tribes. तो चांगपा नोमेडिक ट्राइब ट्राइब जो वहां पे पाई जाती हैं उनकी दुर्दशा, उनकी एक्चुअल कंडीशन क्या है, वो कैसे सर्वाइव कर रहे हैं, तो यहाँ पे उनकी रियल कंडीशन को दिखाने के लिए डिसाइड किया है सोनम वांगचू जी और लेह अपेक्स बॉडी ने कि हम पश्मीना बॉर्डर मार्च करेंगे। अगर हम चांगपा या चांपा ट्राइब के बारे में बात करते हैं तो ये ट्राइब आपको कहाँ पर देखने को मिलेगी, Changtang plateau of south eastern Ladakh में देखने को मिल जाएगी। और ये बेसिकली इनकी बोलचाल, इनका कल्चर तिब्बतन कल्चर से मैच होता है और मैक्सिमम लोग जो है वो बुद्धिज्म को ही फॉलो करते हैं। इस ट्राइब को 1989 में 1989 में गवर्नमेंट ने इसे शेड्यूल्ड ट्राइब डिक्लेयर किया था, ठीक है। इतनी चीजें क्लियर है। जनरली ये हाई एल्टीट्यूड एरिया में रहते हैं, याक और एनिमल से ही इनका जीवन यापन होता है। डन, इतनी चीजें। इसके अलावा ये लोग इस तरीके से देखो, ये कोनिकल शेप में याक स्किन के घर बना के रहते हैं, टेंट बना के रहते हैं और इन टेंट्स को हम रेबू कहते हैं। क्या कहते हैं? रेबू। ओके। अब जो चांगपा ट्राइब है वो दो प्रकार से, दो कैटेगरी में डिवाइड है। The Changpa who live nomadic lives, मतलब घुमक्कड़ जिंदगी, एक बार यहाँ दोबारा वहाँ, तो वो लोग जो है उनको फालपा कहा जाता है और जो सेटल डाउन हो गए हैं फिक्स्ड लोकेशन पे उनको फांगपा कहा जाता है। तो चांगपा ट्राइब भी दो कैटेगरी में डिवाइडेड है। डन। नेक्स्ट, अब मैं यहाँ पे कुछ लिखने जा रही हूँ, ठीक है। ये क्वेश्चन छपा हुआ है किसी सेट में, ठीक है, क्योंकि जब चाबहार पोर्ट न्यूज में था, कितने सारे पेपर में चाबहार पोर्ट से क्वेश्चन बना था और आज तक भी चाबहार पोर्ट से क्वेश्चन बनता है, यस नो, यस ना। वैसे ही अगला जो पोर्ट है वो भी न्यूज में है और हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। India has secured right to operate its second overseas port at Sittwe in Myanmar following the Chabahar port in Iran. तो कुछ समय पहले जब चाबहार पोर्ट का निर्माण हुआ था और चाबहार पोर्ट में ऑपरेशन करना अलाउ किया गया था किसे, आ, इंडिया को, तो इंडिया चाबहार पोर्ट को ऑपरेट करता है। अब यहाँ पर देखिएगा सेकेंड पोर्ट जो हमने सिक्योर किया है, जो सेकेंड ओवरसीज पोर्ट है हमारा, जहां से हमें ऑपरेशन करने की परमिशन है, वो है सितवे पोर्ट इन म्यांमार। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये है म्यांमार का रोहिंग्या एरिया ही है बेसिकली। यहाँ पर आपको इस सितवे पोर्ट देखने को मिल जाएगा। क्लियर है? तो ministry of external affairs has approved India Ports Global proposal to take over the entire operation of the Sittwe port, जो कि कलादान रिवर पे रखाइन प्रोविंस में सिचुएटेड है। ये है रखाइन प्रोविंस और कलादान रिवर पर ये सिचुएटेड है, इसलिए इस प्रोजेक्ट को हम कलादान रिवर, कलादान प्रोजेक्ट के नाम से भी जानते हैं और इस प्रोजेक्ट का नाम भी आपने पहले भी कहीं ना कहीं डेफिनेटली सुना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर इस पूरे ऑपरेशन को अब इंडियन रन कर सकते हैं। The recently approved deal include a long term lease of the port to India. Lease पे लिया है लॉन्ग टर्म के लिए, which will be renew every three years. हर तीन साल में इसे रिन्यू किया जाएगा, ये जो लीज एग्रीमेंट है इसको। क्लियर है? डन, इतनी चीजें क्लियर है। अब ये जो इंडिया पोर्ट ग्लोबल लिमिटेड है, ये एक सब्सिडरी है सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी की, और सागरमाला जो प्रोजेक्ट है वो आप सभी को पता है union ministry of port shipping and waterway इसको रन करता है, मतलब सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी इसको इसके अंदर ऑपरेट होती है। सितवे पोर्ट ऑफ म्यांमार की बात करते हैं तो एक multi modal transit connectivity port है कलादान रिवर पे, जो कि सितवे पोर्ट म्यांमार को स्टेट ऑफ मिजोरम से कनेक्ट करता है। ठीक है, इस पोर्ट को म्यांमार में 500 मिलियन डॉलर, 500 मिलियन डॉलर के ग्रांट के साथ रेडी किया गया था और इसको इनॉग्रेट 9th of May 2023 को ही किया गया है। 9 मई 2023 को इस पोर्ट का उद्घाटन किया था किसने? श्री सर्बानंदा सोनोवाल ने, जो कि हमारी कंट्री के पोर्ट मिनिस्टर भी हैं। और पहले यहाँ पर जो कार्गो भेजी गई थी वो Shyama Prasad Mukherjee port in Kolkata to the Sittwe port भी भेजी गई थी। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे रिसर्चर्स ने एक और डिस्कवरी की है। एक बहुत बड़ा ओशियन लगभग 700 kilometre under the earth scientist ने डिस्कवर किया है। ठीक है, So scientist community has been buzzing about an incredible discovery recently, a massive ocean hidden deep beneath the earth crust. तो अर्थ क्रस्ट के लगभग 700 किलोमीटर अंदर यहाँ पर जो ट्रांजिशन पार्ट होता है आपके अपर मेंटल और लोअर मेंटल का, उस पर्टिकुलर एरिया में इन्हें एक बहुत बड़ा सी मिला है, समुद्र मिला है। और ऐसा बोला जा रहा है ये जो रिजर्वायर है ये 3 टाइम्स है volume of the all the earth surface ocean combined. ठीक है, मतलब हमारे सारे के सारे समुद्र का जो वॉल्यूम है उससे 3 टाइम्स ज़्यादा इस रिजर्वायर का वॉल्यूम है, ऐसा बताया जा रहा है। और जिस रॉक में इसे प-, पाया गया है उसके बारे में मेंशन किया गया है, the reservoir is located 700 kilometre below the surface of the earth in the rock called the ring बुडी, बुडाइट। रिंग बुडाइट नाम की रॉक में इसे पाया गया है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं आप अपर मेंटल, लोअर मेंटल और जो एरिया है ट्रांजिशन जोन, यहाँ पर बेसिकली इसे पाया गया है। ठीक है, इतनी चीजें। डिस्कवरी कैसे हुई? लगभग 2000 से ज्यादा सिस्मोग्राफ अक्रॉस द यूएसए लगाए गए थे और जब अर्थक्वेक आता था, अर्थक्वेक की जो वेव्स है उनको मेजर करते हुए, उन डेटा को एनालिसिस करते हुए इस बात की डिस्कवरी की गई है। क्लियर है? डन। अंत में बात करेंगे कुछ शॉर्ट न्यूज़ पे। पहली न्यूज़ है कि मैक्स वर्स्टैपन ने जापानीज ग्रैंड प्रिक्स का टाइटल जीत लिया है। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट है India has removed export restriction on essential commodity for the Maldives. अभी इंडिया और मालदीव का क्या चल रहा था सभी को पता ही है। ठीक है, यहाँ पर इंडिया ने, अ, जो रिस्ट्रिक्शंस लगाए थे एसेंशियल कमोडिटीज मालदीव में एक्सपोर्ट करने के लिए, वो सारे रिस्ट्रिक्शंस को रिमूव कर दिया है। अब जो सारे आइटम जैसे कि egg, potato, onion, rice, wheat, sugar, ये सारी चीज़ों को भेजा जाएगा 2024-25 में मालदीव में। नेक्स्ट है माइक्रोसॉफ्ट ने वार्न किया है अगेंस्ट द चाइना, मतलब चाइना को बेसिकली वार्न किया गया है। क्यों वार्न किया गया है? क्योंकि आने वाले समय में यूरोपियन यूनियन और इंडिया और कई सारी कंट्रीज में इलेक्शन है और यहाँ पर इन पे एलिगेशन है कि यू-, ये एआई का टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, अ, इंडिया के जो अपकमिंग इलेक्शन है उन्हें डिस्टर्ब करना चाहता है कौन? चाइना। तो Microsoft has warned that China is a gearing up to disturb the upcoming election in India, USA and South Korea by using the artificial intelligence. जैसे कि मैंने आपको deep fake technology and shallow fake technology के बारे में बताया था, उन्हीं टेक्नोलॉजी से ये भारत के इलेक्शन को डिस्टर्ब करना चाहता है, ऐसा माइक्रोसॉफ्ट का कहना है। डन। तो ये थे आज के हमारे current affairs, छोटे से थे, कम न्यूज़ थी। बाकी सारी बातें हम डेफिनेटली कल के सेशन में करने वाले हैं। लेकिन अब यहाँ पे क्वेश्चन बड़े तगड़े हैं, इनको जरा सॉल्व करिए। रिसेंटली मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई थी, शक्तिकांत दास जी ने लीड किया था, हमने डिस्कस कर लिया था आपके साथ। यहाँ पर जो इन्फ्लेशन या महंगाई है, सीपीआई इन्फ्लेशन 2024-25 के लिए कितना प्रिडिक्ट किया गया है? आंसर है 4.5%, option B is the right answer.
नेक्स्ट, मैंने आप लोगों को कुछ दिन पहले C R C A R T cell technology के बारे में डिस्कस किया था, ठीक है। तो consider the following statement about the India's first home ground gene therapy for the cancer which is launch recently. पहला स्टेटमेंट है कि ये जो थेरेपी है उसे C A R T cell therapy के नाम से जाना जाता है और इसे आई I T Bombay में लॉन्च किया गया। सेकेंड स्टेटमेंट है कि इसमें लेबल है कि ये वर्ल्ड की most expensive C A R T cell therapy है। थर्ड स्टेटमेंट है कि इसे I I T Bombay Tata memorial hospital के कोलैबोरेशन के साथ तैयार किया गया है और इंडस्ट्री पार्टनर है इम्यूनो एसीटी। कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है? तो पहला बिल्कुल सही है, थर्ड स्टेटमेंट भी हमें सही समझ में आता है, लेकिन यार ये तो चीप है ना कि एक्सपेंसिव टेक्नोलॉजी हमने बनाई है, तो सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाता है, बाकी दो स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। Next, India will stop importing urea by end of. तो यहाँ पर बताया गया था अभी रिसेंटली मनसुख मंडाविया जी के द्वारा कि इंडिया 2025 तक इंपोर्ट करना बंद कर देगी यूरिया को, ठीक है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, अब मैंने स्टार्ट प्रोग्राम के बारे में भी आपको डिस्कस किया था। What is the START program? Space science and technology awareness training programme, जो कि इसरो का एक प्रोग्राम है, राइट। इसके बारे में कुछ बातें हमने पहले ही डिस्कस की थी, अब आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन से हैं। पहला तो मैंने ही बता दिया कि start 2024 programme is a initiative launch by the Indian Space Research Organisation, ठीक है। सेकेंड है the programme is primarily aimed at attracting middle school student to the field of space science and technology. तो यहाँ की जो ऑडियंस या जो टारगेट है वो कौन है? मिडिल स्कूल के स्टूडेंट्स हैं। नेक्स्ट है post graduate and final year under graduate student pursuing physical science and technology are the target beneficiary of the programme. And last है start 2024 include advance level of topic on various vertical of space science and technology. कौन सा स्टेटमेंट सही है? तो यहाँ तो मिडिल स्कूल का कोई डिस्कशन ही नहीं, हमारा तो प्रोग्राम पीजी स्टूडेंट के लिए है या जो फाइनल ईयर यूजी स्टूडेंट है उनके लिए है। तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट सही है, तीसरा भी सही है, चौथा भी सही है, लेकिन दूसरा स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। Next, Who has become the first Indian to be appointed a jury member at the 33rd Summer Olympics 2024 to be held in Paris? तो पेरिस ओलंपिक के लिए पहली बार कौन सी वो इंडियन है जो कि जम्मू एंड कश्मीर से बिलोंग करती हैं, उन्हें जूरी मेंबर बनाया गया है और वाटर स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, नाम है बिल्किश मीर। नेक्स्ट, परिवर्तन चिंतन, a leading tri service conference was organised in which city? तो परिवर्तन चिंतन के बारे में हमने बात की थी, कहाँ पर ऑर्गेनाइज की गई? आंसर है न्यू दिल्ली में। ऑर्गेनाइज किसने की? तो मिनिस्ट्री ऑफ defence ने की, ठीक है, सिंपल सा था। Next, Adani Green Energy Limited plan to invest 1.5 trillion through the 2030 to develop the world largest renewable energy plant plant with 30 gigawatt capacity in which state? तो रिसेंटली मैंने डिस्कस किया था कि अडानी ग्रुप 2030 तक 1.5 ट्रिलियन डॉलर इन्वेस्ट रुपी इन्वेस्टमेंट करेगा और वर्ल्ड का largest renewable energy plant setup करेगा जिसकी कैपेसिटी 30 गीगावाट की होगी। कहां पर? याद करो, गुजरात में, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, recently Indian Coast Guard aquatic centre कहां पर इनॉग्रेट किया गया है? तो रामेश्वरम तमिलनाडु में से इनॉग्रेट किया गया है। Okay, which company has developed Akashteer air defence security system for Indian Army? तो आकाश तीर एयर defence सिस्टम को किसने बनाया है? बीईएल ने बनाया है, मतलब भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। नेक्स्ट है, फिफ्टींथ नंबर का सीआईडीएस विश्वकर्मा अवार्ड किसे दिया गया है? तो हमने देखा था सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड को ये अवार्ड दिया है क्योंकि इसने सोशल रिस्पॉन्स, जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, आपकी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया और उस सेक्टर में काम किया है। Option D is the right answer. Next है, who has been appointed as the chairman of National Cooperative Dairy Federation of India Limited? Recently इनके बोर्ड मेंबर का मीटिंग हुआ था, इलेक्शन हुआ और कौन बन गए हैं चेयरमैन? तो आपका मनीष शाह या फिर मिनीश शाह बन गए हैं, ऑप्शन डी। एसपीजी आईजी कौन बन गए हैं? तो आज ही हमने डिस्कस किया है, लव कुमार बन गए हैं, option D is the right answer. And this is question of the day. तो पहला क्वेश्चन स्टार्टिंग में पूछा था और ये सेकंड क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में देंगे। क्वेश्चन ये कहता है कि कौन सा स्टेट है जिसने बूथ राबता वेबसाइट को लॉन्च किया है इलेक्शन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को शेयर करने के लिए। चार राज्यों के नाम है महाराष्ट्र, तमिलनाडु, गोवा या पंजाब। क्लियर है? ये बातें आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे। इसके अलावा थोड़ी सी जानकारी आप मेरी सुन लीजिए अबाउट द पीडीएफ। तो पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे, ठीक है। क्लास ओवर होने के बाद टेलीग्राम पे पीडीएफ अपलोड कर दी जाएगी और टेलीग्राम आप देख सकते हैं Pooja Jain C A two forty seven या फिर Pooja Jain current affairs आप सर्च कर लीजिएगा तो टेलीग्राम से आपको मिल जाएगी। वीडियो अच्छा लग रहा है, यूजफुल लग रहा है तो बिल्कुल अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो जिससे मुझे भी अच्छा लगे और हम नए बैचेस को लॉन्च कर सकें, हिस्ट्री सिलेबस को हम स्टार्ट कर सकें, क्योंकि अभी मैंने हिस्ट्री में SSC CGL 2022 के और 2023 के क्वेश्चन कराए हैं, आगे हमें और कुछ भी तो देखना है, एक सीरीज़ स्टार्ट करनी, तो मैं चाह रही थोड़ा और जनता आ जाए, थोड़ा और क्राउड आ जाए, फिर हम स्टार्ट करते हैं एकदम वाई टी पे पढ़ना पूरा डिटेल में, modern history, ancient history, medieval history, सब कुछ हम बिल्कुल पढ़ेंगे और सीजीएल लेवल तक का तैयारी हम यहाँ पे करेंगे। लेकिन उसके लिए आपका सपोर्ट चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लिंक को शेयर कर दीजिए और पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन मिल सके। और कोई भी क्लास वाईटी पे हो रही है सबकी पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट टेलीग्राम पे मिल जाएंगी। ओके, सो मिलते हैं हम फिर नेक्स्ट वीडियो में अपने नई क्लास के साथ, नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Take care and bye bye.